आपने देखा होगा कि सनातन धर्म में माथे पर तिलक लगाया जाता है लेकिन ऐसा क्यों किया जाता है इसके पीछे का कारण जानकर आपके होस उड़ जाएंगे और कोट में एक ऐसा केस भी लड़ा गया था जिसके बारे में आपने अपनी जिंदिगी में भी नहीं सोचा ह इस वीडियो के अंदे तक आपका रियक्शन कुछ ऐसा होगा फिक नमर 30 जोकी उन्हें कहा जाता है जो घोड़े पेटकर रेस करते हैं 1923 में जोकी के रेस के दोरान एक राइडर को हार्ट ड़क आया और उसकी मौत हो गई मरने के बावजूत भी उसका घोड़ा तोड़त लिया और एसा इतिहास में पहली बार हुआ था जब कोई मरा हुआ इंसान रेस चीत गया हो फिक नमर 29 एकसिटेंट हर जगा हर घंटे और हर समय होते हैं कभी ड्राइवर के कारण या कभी सड़क पर चलते हुए आदमी के कारण लेकिन आपने कभी ये सोचा है कि जहां गा पासी लोना में हर उनिस सकेंट में एकसिटेंट होते हैं फिक नमर 28 ये फिक आपको चोका के रख देगा 4.8 बिलियन लोगों के पास मुबाइल फोन से और 4.2 बिलियन लोगों के पास तूथ ब्रस है डात जाय तो जाय लेकिन मुबाइल ना जाये फिक नमर 27 विक्यानिको ने एक नेनो गीटार बनाया जिसकी लंबाई दो माइक्रोन है जो इंसान के खून में पाने वाले ब्लड सेल से भी छोटा है फिक नमर 26 रेशे के दो हेकर्स ने यूएस की कई सारी कंपनी उसको परिसान करके रख दिया था तो उन हेकर्स को पकड़ने के लिए FBI ने एक न कड़ी पहना दी इन दो हेकर्स ने 40 सभी ज़्यादा कंपनी उसके नेटवर्क को हेक कर लिया और उनमें से पैसे निकालने की कौसिस की फैक नमर 25 निकोला टेसला ने एक घायल कपूतर का इलाज करने के लिए 20,000 डॉलर यानि 46,86,800 रुपीज खर्च कर दिया ये अमाउं से मैं इतना जदा प्यार करता हूं जितना एक आदमी एक अपनी औरस से करता है और ये कपूतर भी मुझसे उतना ही प्यार करती है जब तक ये कपूतर जिंदा है तब तक मेरी जिन्दगी में कोई मकसद है आप इसके बार में क्या सूचते हो फिक नमर 24 2018 में डोमिनोज ने ये कहा था कि जो भी इंसान अपने सरीर पर डोमिनोज का टेटू बनाएगा उससे हर साल फ्री पीजा मिलेगा 100 सालों तक इसके बाद रस्या में लोग भारी तदाद में अपने बोड़ी पर डोमिनोज का टेटू बनवाने लगे और लोगों की मात्रा इतनी जादा बढ़ गई की डोमिनोज को ये प्रोमोशन एक हप्ते के बाद ही बंद करना पड़ा और इस प्रोमोशन से 350 वेक्ती विजिता बन गए जिने हर साल पीजा मिलेगा वो भी 100 सालों तक कास ऐसा है इंडिया में भी होता फिक नुबर 23 प्राजी इंचाहने के एंपरर जियोन को उनकी पतनी ने रात में उनकी हध्या कर दी क्यूकि एंपरर ने मजाग में अपनी पतनी से ये कहा था कि आपके उमर के हिसाब से अब आपको आपका पत्त छोड़ देना चाहिए मुझे कोई जवान चाहिए रानी क ये मजाग समझ में नहीं आया और रात में सोते समय रानी ने राजा की हत्या कर दी और उस समय रानी के उम्र 30 साल थी लड़कों के लिए जिंदिकी का सबक इससे अपने मरते दम तक याद रखना लड़की के उमर का मजाग कभी मत बनाना खास कर अगर वो आपकी पतनी हो तो फिक नमर 22 प्रित्वी के समुन्दव में बहुत सारा पानी है लेकिन अब जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ उससे आपके होस उड़ जाएंगे 12 बिलियन लाट येर्स की दूरी पर इंसान द्वारा ढुना गया ब्रहमान का सबसे बड़ा पानी का रिजर्व है ये पानी का रिजर्व कोसार में है कोसार ब्रहमान का सबसे ज़दा वोलेटाइल और तेज अबजेक्ट है और ये वड़े रिजर्व का पानी प्रित्वी के सारी समुन्दरों के पानी से एक सो चालिस ट्रिलियन टाइम्स ज्यादा है जिसमें पृतिवी जिसे कई प्लानेट समा सकते हैं फिक नुबर ट्विटी वन अर्थ सिमिलेटर पृतिवी पर महजूद सबसे ज़दा पाउफूल सुपर कम्पूटर है जो हर सकंद 55 ट्रिलियन ओपरेशन करता है ये कम्पूटर का इस्तमाल पृतिवी के मोसम को मोडल करने के लिए किया जाता है फिक नुबर ट्वंटी इंसानी सरीर भंगवान के बनाए गई सबसे जडिल रसना है जिसमें अंगिनत राज छुपे हुए हैं इंसानी सरीर के डियने में ही 250 पेराबाइट यानी 250 मिलिन जीबी का डाटा स्टोर किया जा सकता है और इतने में इंसानी इतिहास के जितने भी रिकोटेट चीजे हैं वो समा सकती है और इसके बाद भी इसमें कई सारी स्पेस बच जाएगी आप इन सक्स को जानते ही होंगे अगर नहीं जानते हैं तो इनका नाम है टॉम क्रूज जो हॉलिवूड इंडरेस्ट्री के एक कमाल केक्टर है 1996 में टॉम क्रूज केपरी के कोश्ट के पास अपने याट में घूम रहे थे तो भी उनको थोड़ी दूरी पर दूपती हुई नाव नजर आई वो तुरंत इस नाव के पास गए और पांच लोगों को जिंदा भचा लिया फिक नमबर 18 1990 में केलिफोनिया में रहने वाला पीटर मैक्सवेल ने एक मैनिफेक्टिरिंग कमपनी खरी दी और उस इंसान ने अपनी खुद की कमपनी में ही खुद को नोकरी पर रख लिया और काम के दोरान उसके साथ एक बहुत बुरा एक्सिडेंट हुआ जिसके बाद उसने ही अपनी खुद की कमपनी के उपर केस फाइल कर दिया जिससे पीटर केस जीद गया और उसे केस से एक लाग बाईस अजा डोलर मिले फिर उसके बाद पीटर ने खुद की कमपनी सही एक लाग बाईस अजा डोलर केस में चुका दिये और यह बात अपनी कमपनी के अकाउंट में बता दिया जब भी ये बात वहां के टेक्स ओटरीडिस को पता चली तू उन्होंने तुरन थी उन्होंने पिटर का पेशा जब तकल लिया और अपिल के कारण उन्होंने उस पर कुछ टेक्स लिया और सारे पेशे लोटा दिये फ्रोड भी वो भी नेक्स्ट लेवल फ्रेक्स नमबर 17 पूरी दुनिया में सिंगापूर ही एक मात्र ऐसा देश है जहां एक भी खेत नहीं है क्योंकि जब सिंगापूर आजाद हुआ तो वहां पर खेती करने लायक कोई भी जमीन नहीं बची थी फिक नमबर 16 स्टुडेन ही एक मात ऐसा देश है जहाँ पर भीक मांगने के लिए आपको लैसेंज की जरुरत पड़ती है और वहाँ पर जितने भी भीकारी हैं जो भीक मांगते हैं उनके पास भीकारी मांगने का लैसेंज है फिक नमबर 15 ये स्क्रीन पर जो कुटा नजर आ रहा है उसका नाम हाचिको जिसे दुनिया का सबसी ज़्यदा वफदार कुटा माना जाता है क्योंकि हाचिको हमेशा उस स्टेशन पर अपने मालिक का काम से आने का इंतिजार करता था एक दिन उसका मालिक काम पर गया लेकिन दुबारा नहीं लोडा क्योंकि एक हाथसे के दोरान उसके मालिक की मोद हो गई थी इस बास से अंजान कि उसके मालिक की मोद हो गई है हाचिको उस स्टेशन की उसी जगा पर अपने मालिक का मरते दम तक इंतिजार किया कई लोगों ने उसे वहाँ से हटाने की कोशिश की लेकिन वो वहाँ से नहीं हटा और आज वहाँ पर उस कुत्ती की वहाँ पर मूर्ती बनाए गई है इस कुत्ते को मेरी तरफ से एक सेल्यूट फिक नुबर फॉर्टीन क्या आपको पता है कि लेंबर गनी अपने महेंगी कार का विग्यापन कभी टीबी पर नहीं करती है क्योंकि उन्हें पता है जो इनसान इस गाड़ी को खरीच सकता है उसके पास टीबी पर बेटने के लिए समय ही नहीं होगा फिक नुबर फार्टीन इसी भी पानी की बोटल के उपर लिखे वई स्पारी पानी का खराब होने का नहीं बलकि बोटल की खराब होने की स्पारी डेट होती है फिक नुबर टुवेल्व अगर आप रात में किस इनसान या अपनी खुद की फोटो गिसते हैं तो उसमें अक्सर आखे लाल नजर आती हैं क्योंकि हमारी आखे की पुतली सिर्फ एक खोकला भाग है और रोशनी पढ़ने से आखों की पीछे का खुन नजर आता है और इसी कारण से हमारी आखे लाल हो जाती हैं फिक नुबर इलेवन तेजस्वनी इसका मतलब देजस्वी और महनत करने वाले इंसान से कभी भी अठी कठोर आशिरन नहीं करना चाहिए क्योंकि ज़्यादा घरसन से चंदन की लकडी में भी आग लग जाती है फिक नुबर टेन नोथ कोरिया का संगी ताना सा किम जोग उनने पहली बार अपचारिक धन से ये स्युकारा है कि उसका देश भुकमारी से जूज रहा है रिपोर्ट के मताबिक नोथ कोरिया में एक किलो चैपती एक कावन सो रुपे किलो पहुच गई है और जबकी एक बोटल सेंटबू की कीमत 14,000 रुपे है और वहाँ पह फल में एक केले की कीमत 3,100 रुपे है फिक नुबर नाइन 2013 में चैना में एक आनमी से छोटी सी गलती होनी के कारण वहाँ की गोवर्मेंट ने उसके ओपर एक लाग का जुर्माना लगा दिया और इस बास से वो इंसान इतना ज़्यादा गुस्वा हुआ था कि उसने वहाँ की ऑथोरेटिस से बदला लेने के लिए उन्हें एक लाग रुपे सिक्के में दिये जिसे 18 सरकारी अधिकारियों को पुरा गिनने में पुरा दिन लग गया नेपोलियन बोना पटे के मनने के बाद उनके सरीर का लिंग काट कर एक म्यूजियम में रग दिया गया था और 1977 में 3000 डोलर यानी 2,23,935 रुपे में बिक गया इतिहास का ऐसा कोट केस जिसके बारे में जानकर आपके हो सुड़ जाएंगे सोलवी सदावदी में फ्रांस में वकील ने चुहो को कोट में डिफेंड किया चुहो पर ये इलजाम था कि उन्होंने किसान के सारे फसल को बरबाद कर दिया था इसलिए कोट में चुहों को बुलाने के लिए वहाँ के आसपास के टाउन में पोस्टर लगा दिया गया और लोगों को ये उडर दे दिया था कि वो अपने बिली अपने घर में ही रखे ताकि चुहे कोट अराम से पहुच सके फिक नमर 6 14 साल की उमर में रवी मोहन सेनी ने के विसी जूनियर में एक कड़ो रुपे जीता था और आज 14 साल के बाद ओ लड़का एक IPS ओफिसर है कुछ लोग होते हैं जो अपनी महनस से अपनी किस्मत का हर एक पल अपने हातों से लिखते हैं रवी मोहन सेनी के लिए एक लाइक तो बनता है फिक नमर 5 यदि पृत्वी से दस प्रकास की दूरी पर पृत्वी जितना ही बड़ा आएना लगा दिया जाए और पृत्वी से टेलिसकोप के जरिये उस आएना में देखा जाए तो तो सिधां के हिसाब से हमें पृत्वी का 20 साल पहले का समय नजर आएगा पिक नमर 4 अगर आप किसी भी संख्या को 9 से मल्टिप्लाई करोगे और जो एंसर आएगा उसके सारे अंको को आपस में जोडोगे तो उसका हमेशा एंसर 9 आएगा 9 का मल्टिप्लाई 9 में करेंगे तो 81 आएगा और 8 प्लस 1 होता है 9 78 में 9 का मल्टिप्लाई करेंगे तो आएगा 702 7 प्लस 0 प्लस 2 आता है 9 और 345 में 9 मल्टिप्लाई करेंगे तो आएगा 3105 यानि 3 प्लस 1 प्लस 0 प्लस 5 होता है 9 पैसिनेटिंग पिक नमर 3, बिचू ऐसा जीव है जिसने कभी भी अपनी जिंदिगी में अपनी मा को नहीं देखा योकि मादा बिचू बच्चे को पेदा करने के बाद मर जाती है ऐसा इसलिए कि बिचू पेदा होने के बाद अपनी मा को ही खा जाते है फिक नमबर टू, ये स्क्रीन पर जो लड़का नजर आ रहा है, उसकी उमर बिस साल है, सूब कैसे, ये तो लड़का होगा करिमन दो या तीन साल का, ये बिस साल का कैसे हो सकता है, सच तो ये है, कि लड़का सच में बिस साल का है, ये लड़के का नाम है ब्रोक इस लड़के को एक rare syndrome X है जिसके बढ़ने से बच्ची की उमर नहीं बढ़ती है mentally भी और physically भी अगर किसी दो साल के बच्चे को syndrome X है तो उसके 20 साल के होनी के बाद भी उसकी body और उसका दिमाग उसी दो साल के बच्चे जिसा होगा pick number one पर जाने से पहले जिसने इस चैनल को subscribe कर रखा है और जिसने नहीं किया है वो इस लाल बटन के उपर क्लिक करके पास ओले bell icon को enable कर लीजिये ताकि future में और भी कमाल की वीडियो की notification आपको मिलती रहे pick number one सनातन धर्म में मात्या पर तिलक लगाया जाता है इसके पीछे का करण जानकर आपका reaction कुछ ऐसा होगा और आप follow गए tremendous, amazing, enigmatic ये जो तिलक लगाया जाता है वो दिखावे के लिए नहीं लगाया जाता है ये simple तिलक के पीछे काफी जादा science है जिसके बारे में हमारे महा विद्वान रिशी मुनिया जानते थे तिलक को हमारे माते के बीच में लगाया जाता है जो हमारा अंजना चक्र, तिसरी आख और scientific language में कहूं तो pineal gland होती है और ये तिसरी आख इंसानी सरीर के कई nerve point पर होती है और जहाँ पर तिलक लगाने पर कई फायदे होते हैं तिलक लगाने से इंसान anxiety और stress से मुक्त हो जाता है और मन साथ और सुद्ध हो जाता है क्योंकि जिने नीन नहीं आती तो वो तिलक लगाना start कर दे तिलक लगाने से sinus की problem ठीक हो जाती है क्योंकि तिलक लगाने से हमारी नाक में ब्लर्ड फ्लो काफी ज़्यादा बढ़ जाता है नमबर फॉर माथे पर ये पॉइंट पर सुप्रेटिकलर नर्व जोइंट होती है और ये नर्व जोइंट आखों से जुड़ू होती है और तिलक लगाने से हमारी आख की आसपास की मसल में उतेजना होती है जिससे हमारी आख की रोसनी और स्वास्त काफी ज़्यदा बहतर हो जाती है नमबर फाइब तिलक लगाने से सुप्रेटिकलर आटरी और सुप्रेटिकलर वेंस में काफी ज़्यदा उतेजना होती है जिसके करन हमारे चेहरे की मसल्स भी उतेजित हो जाते है जिससे तिलक लगाने से हमारे चेरा साफ हो जाता है जूलिया कम हो जाती है और चेरे पर एक अलग ही तेज होता है कान का सबसे जरूरी हिस्सा जिस पर हमारी हेरिंग पावर डिपेंड होती है और तिलक लगाने से हमारा कोखेलर बेतर होता है और हमारी hearing power काफी ज़्यदा increase हो जाती है No.7, No.7 concentration और memory power काफी ज़्यदा बढ़ जाती है मतलब माथे पर चंदन, कुमकुम या राक लगाने से इतने सारे फायदों होते हैं सनातन धर्म के रिसी मुनिया कमाल के थे धन्यवाद इसी चीजों के लिए आपको कौन सा फेक्ट बहुत अच्छा लगा कमेंट बोक्स में बताना मत भूलना तो लाइक और सस्क्राइब में कोई कमी नहीं रहनी चाहिए और आपको अगला टोपिक किस वीडियो पे चाहिए कमेंट बोक्स में बताना मत भूलना दिस वोप साइनिंग आउट